तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji। त्रिकोणमिति के जो बोर्ड एग्जाम में PROOF वाले प्रश्न आते हैं वो ऐसे होते हैं कि अगर आपने इतने तैयार कर लिए तो इससे बाहर नहीं आएंगे। तो मैंने ये डिसाइड किया कि हम अपने प्यारे बच्चों को एक साथ त्रिकोणमिति के वो प्रश्न करा दें जो हर साल पूछे जाते हैं। आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखें तो 2019, 2020, 2022, 2023, 2024 हर साल ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आप नीचे वाले को देखो, 2018, 2019, 2020, 2022, 23 और 24। इसमें से एक ऐसा प्रश्न है कि उस तरीके के दो प्रश्न हैं। ये वाला प्रश्न जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, और इस प्रश्न में ये लिखा हुआ है कि cosec square theta minus cot square theta is equal to 1। इस फॉर्मूले का यूज करके इसको सॉल्व करके दिखाइए। अब जो ये वाला प्रश्न है, ऐसे ही हमने आज की इस क्लास में टोटल जो प्रश्न छांट करके रखे हैं मेरे प्यारे लाल, उनकी संख्या कितनी रखी है? टोटल 10 प्रश्नों को रखा है। और अगर ये 10 प्रश्न आपने अंत तक सारे देख लिए, एक एक चीज अच्छे से समझ ली, तो मैं आपको डेफिनेटली बोल रहा हूं कि आपका बोर्ड एग्जाम में जो लॉन्ग क्वेश्चन आता है 6 नंबर का, वो कंफर्म हो जाएगा। और साथ ही साथ आपके 4 नंबर वाले प्रश्न भी कवर होंगे। तो आज के इन 10 प्रश्नों से मैं बात करूं तो 8 से 10 नंबर आपके 100% पक्के होने वाले हैं। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और इस क्लास से प्रश्न रिपीट होंगे और ये एक ऐतिहासिक क्लास होने वाली है। क्यों? क्योंकि ये ऐसी क्लास है जिसमें 100% मैं बोल सकता हूं कि इससे बाहर बोर्ड एग्जाम में प्रश्न नहीं आएगा। ये मैं आपसे 100% बोल सकता हूं। और 10 नंबर का ये जो आज का लेक्चर हो जाएगा, इसमें आपके 10 ही प्रश्न हम पढ़ाएंगे और इनमें 10 के 10 जो प्रश्न होंगे वो 6-6 नंबर वाले, 4-4 नंबर वाले होंगे और कॉन्सेप्ट के साथ बताएंगे ताकि कहीं पर भी आपको कोई समस्या ना हो। तो एक बार फायर इमोजी के साथ सारे बच्चे इस क्लास को स्टार्ट करेंगे, यानी कि अब कमेंट सेक्शन में आग भेज दीजिएगा। और साथ ही साथ वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। इससे और बच्चों, बच्चों तक पहुंचता है वीडियो, आप जब वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हो, राइट। तो चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। लेकिन जब हम किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और उसमें न्यूमेरिकल या कहें कि उसमें कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जिनमें मैथ लगती है तो भैया फॉर्मूला बड़ा जरूरी होता है। तो कुछ बेसिक से फॉर्मूले जो आपके आपको काम में आएंगे, उसमें से पहला बच्चों फॉर्मूला हमारे पास है कि जो साइन थीटा होता है उसका उल्टा होता है एक बटे कॉसेक थीटा। तो बस दो मिनट में सारे फॉर्मूले लिख देंगे आपके सामने। और बच्चों जो कॉस थीटा बराबर होता है वो होता है एक बटे सेक थीटा, ठीक है, यानी सेक और कॉस एक दूसरे के उल्टे हैं, राइट। इसी प्रकार से मेरे प्यारे बच्चों जो टैन थीटा होता है वो क्या होता है, वो होता है एक बटा कॉट थीटा। ये सब हम लोग एक स्पेशल क्लास में भी सारी चीजें कर चुके हैं। फिर दूसरे टाइप के फॉर्मूले कि अगर हमारे पास टैन थीटा लिखा हुआ है तो बच्चों ये साइन थीटा बटे कॉस थीटा, हमने अपनी पुरानी क्लासेस में इन फॉर्मूलों को प्रूफ करके भी दिखाया है, पर अभी जरूरत नहीं है उसकी, है ना। अब दूसरे बच्चों बात करें तो कॉट थीटा, तो कॉट थीटा बराबर आता है हमारे पास कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अच्छा आप एक बात देखो, देखो जरा ध्यान से कि जो आपने टैन का मान लिखा है, अगर टैन को उल्टा करते हैं तो कॉट आता है, तो इसको भी उल्टा कर दो, कॉस ऊपर कर दो, साइन नीचे कर दो, ये फॉर्मूले हुए। इसके अलावा तीसरा जो फॉर्मूला यूज होगा वो ये होगा कि sine square theta plus cos square theta is equal to one. ये वाला एक फॉर्मूला यहाँ पे यूज होने वाला है आज की इस क्लास में। फिर उसके बाद चौथा जो फॉर्मूला यूज होगा वो ये होगा कि cosec square theta and minus cot square theta is equal to one. और फिर जो पांचवा फॉर्मूला यूज होगा वो होगा हमारे पास sec square theta and minus tan square theta is equal to one. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो आपको बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर लेना चाहिए। और इसके बाहर, इसके अलावा त्रिकोणमिति में और भी फॉर्मूले हैं, पर इससे हमारा आज का लेक्चर पूरा हो जाएगा और इससे काम चल जाएगा, ठीक है। सो स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं, और एक एक प्रश्न को हमारे साथ कॉपी पे नोट करना मत भूलना। ऐसे सेशंस आपको यूट्यूब पे बहुत कम देखने को मिलते हैं जिसमें इतने ऐसे प्रश्न कराए जाते हैं जो थोड़े बड़े होते हैं। मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे अभी इस क्लास को छोड़ करके जाएंगे क्योंकि उन्हें पता लगेगा कि भाई ये हमारे बस की बात नहीं है, पर अगर अभी हिम्मत हार गए तो फिर आगे क्या ही होगा तुम्हें पता ही है। अब ये प्रश्न देखो जरा लिखा है हमारे पास, हमें ये दिया गया है और हमें प्रूफ करके ये लेकर के आना है, ये दिया गया है और हमें ये प्रूफ करके लेकर के आना है। कैसे करते हैं? इसके दो हिस्से होते हैं, एक होता है एलएचएस, दूसरा होता है आरएचएस। एलएचएस का मतलब लेफ्ट हैंड साइड, जो हमारे बाएं हाथ की तरफ लिखा होता है वो एलएचएस होता है, और जो आरएचएस होता है वो हमारे दाएं हाथ की तरफ लिखा होता है। तो चलो भाई एलएचएस उठाते हैं सबसे पहले। तो हमने देखा कि इसमें जो हमारा एलएचएस आ रहा है, यानी जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड आ रहा है, वो आ रहा है हमारे पास कॉट ए। और मैं ये सब कुछ बताऊंगा कि आखिर ये मैं क्यों कर रहा हूं, आखिर मैं ये फॉर्मूला क्यों लगा रहा हूं, इसके अलावा और कैसे कर सकते हो। कॉट ए और फिर ये आ गया हमारे पास कॉस ए। अच्छा, मुझे लाना क्या है? मुझे लाना है मेरे बच्चों कॉसेक। कॉसेक कैसे आएगा? कॉसेक आएगा जब एक बटे साइन होगा तभी तो कॉसेक आएगा। तो चलिए सबसे पहला काम कि इस कॉट को बदल देते हैं किसमें, साइन और कॉस में। और एक बात का और विशेष ध्यान रखिएगा कि एलएचएस लिखने के बाद यहां पर बराबर का चिन्ह नहीं लगाते हैं, इस चीज का भी ध्यान रखना, यहां नहीं लगाते हैं। तो अब ये आ गया हमारे पास, नीचे बराबर लगाएंगे, यहां लगा सकते हैं। तो कॉट को बदलेंगे तो क्या आएगा, कॉस ए बटे में साइन ए, कॉस ए बटे में साइन ए। फिर उसके बाद माइनस का हो गया हमारे पास क्या, कॉस ए। फिर पूरी लाइन खींची हम लोगों ने, इस कॉस को इसको लिख सकते हैं कॉस ए बटे, फिर यहाँ लिख सकते हैं हम लोग क्या, साइन ए, और फिर ये हमारे पास आ गया प्लस का कॉस ए। अब एक बात बताना, इधर भी ऊपर कॉस लिखा है और इधर भी ऊपर कॉस लिखा हुआ है, तो ऊपर से कॉस कॉमन ले लिया जाए और नीचे से भी कॉस कॉमन ले लिया जाए। यानी आप ध्यान से देखोगे मेरे प्यारे बच्चे तो यहां भी कॉस है और यहां भी कॉस है, तो कॉस निकाल लें बाहर, यहां भी कॉस है और यहां भी कॉस है, बाहर निकाल लें। तो अगले स्टेप में हम कॉस को बाहर निकालेंगे, तो ये आएगा भैया कॉस ए बाहर, ये आएगा कॉस ए बाहर, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा एक बटे साइन, क्योंकि अब कॉस बाहर निकल गया तो अंदर एक तो बचेगा ही, तो एक बटे साइन, और फिर उसके बाद माइनस, फिर उसके बाद यहाँ बचेगा वन, क्योंकि अब कॉस निकल गया तो वन तो बचेगा। फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों सेम टू सेम काम इधर भी होगा, ये कॉस ए और ये आ गया एक बटा साइन ए, और प्लस में हो गया बच्चों क्या वन, है ना। अच्छा देखो कॉस से कॉस ये कट जाएगा, अब मेरे पास बचा क्या वन अपॉन साइन और माइनस में वन बचा, तो ये आ गया हमारे पास वन अपॉन साइन और फिर उसके बाद बचता है हमारे पास माइनस में वन, फिर बचता है वन अपॉन साइन और फिर बचता है क्या प्लस में वन। इतना काम हम लोगों ने कर लिया। अब क्या करेंगे, ये जो वन अपॉन साइन है ना, इसको हम कॉसेक लिख सकते हैं, तो इसको हम कॉसेक में बदल देंगे, तो ये आएगा कॉसेक ए और फिर उसके बाद यहां से माइनस में वन, और फिर नीचे देखो वन अपॉन साइन को इसको भी आप क्या लिख सकते हो, इसको भी आप कॉसेक लिख सकते हो, तो ये प्लस आया। आपने देखा कि जो हमें लेकर के आना था वो आराम से आ चुका है, सिर्फ एक स्टेप हमने लिया है, हमने एक फॉर्मूले का इस्तेमाल किया है कि हम लोगों ने यहाँ पे कॉमन लिया है। ठीक है, बोलो यहां तक सभी को क्लियर है? एक बार फटाफट से बता दीजिएगा।
तो हमने देखा कि हमारा जो एलएचएस हिस्सा था और जो आरएचएस था वो आपस में आ चुका है बराबर, और जब ये दोनों बराबर हो जाते हैं इसका मतलब है कि जो प्रश्न हम लोग कर रहे थे वो प्रश्न अब प्रूव्ड हो जाता है। एक बार फटाफट से सारे बच्चे जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे बोलना चाहूंगा कि भाई like and also share the session. Like करना मत भूलिएगा, है ना, और शेयर करना भी मत भूलिएगा। क्लियर हो गया सभी को? चलूं आगे? चलिए एक बार एक्सप्लेन करके फिर आगे बढ़ जाते हैं। हमने क्या किया, हमने इस कॉट को बदल दिया, कॉस बाहर निकाल, कॉस बटे साइन किया, फिर अगले स्टेप में कॉस कॉमन ले लिया और कॉस से कॉस काट दिया। एक बटे साइन को कॉसेक बोलते हैं तो ये कॉसेक आ गया, और एक बटे साइन को फिर से कॉसेक बोलते हैं तो ये कॉसेक आ गया, और फिर उसके बाद हमारा आंसर हो गया। ठीक है, आराम से क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न की तरफ। अब ये वाला जो प्रश्न आप यहाँ पे देख रहे हो स्क्रीन के ऊपर, ये प्रश्न दो हज़ार आप उन्नीस का पेपर उठाइए, दो हज़ार बीस का पेपर उठाइए, दो हज़ार बाईस का पेपर उठाइए, दो हज़ार तेईस का पेपर उठाइए, और साथ ही साथ मेरे प्यारे बच्चों दो हज़ार चौबीस का पेपर उठाइए। ऐसा कोई भी साल नहीं है जिसमें ये प्रश्न बोर्ड एग्जाम में ना आया हो। तो भैया जब पहले से आपको पता है कि हमारे पेपर में ये प्रश्न आना ही आना है, तो आखिर हम इसको क्यों ना तैयार कर लें, क्यों ना इसको हम तैयार कर लें भाई, कि अगर हम इसको अच्छे से तैयार कर लें तो कम से कम ये पेपर में हमारे आ जाए तो हम लोग कर ले जाएं, है ना। तो शुरू किया जाए बताना। चलिए अब देखिए इसको एक एक स्टेप के साथ हम लोग सॉल्व करेंगे। मुझे सबसे पहले अपना एलएचएस उतारना है। कौन सा हिस्सा उतारना है भैया? एलएचएस यानी कि मेरे प्यारे बच्चों लेफ्ट हैंड साइड उतारना है। उतार लिया, कैसे? साइन थीटा, तो हमने लिखा साइन थीटा, फिर उसके बाद माइनस का कॉस थीटा, ये हो गया माइनस का कॉस थीटा, और प्लस का क्या हो गया, प्लस का वन हो गया। ये छह नंबर का प्रश्न है भाई। फिर हमने खींची लाइन, और फिर उसके बाद ये आ गया साइन थीटा, और फिर आ गया प्लस का कॉस थीटा, और ये आ गया हमारे पास माइनस का वन। ऐसे हुआ। ठीक है, समझ में आया। हम लोगों ने अभी कुछ नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ एलएचएस को उतारा है और एलएचएस को उतार करके यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है ऐसे। अब क्या करें, तो मैं देख रहा हूं कि भाई सेक है और टेन है। क्या है? सेक है और टेन है। सेक कैसे बनेगा? सेक तब बनेगा जब एक बटे कॉस हो। टेन कब बनेगा? जब साइन बटे कॉस हो, तब बनता है हमारे पास, ऐसे नहीं हो सकता। तो अब यहां पे एक चीज हम लोग करेंगे जिसको बोलते हैं कि भैया जबरदस्ती कॉमन लेना। हम लोग इसमें जबरदस्ती कॉमन लेने की कोशिश करेंगे।
कैसे कॉमन लेंगे और क्यों लेंगे ये समझाते हैं बच्चों। हम लोग इसलिए कॉमन लेंगे ताकि सेक और टैन बन जाए और मैं इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर पाऊं, इसलिए हम लोग कॉमन लेंगे क्योंकि हमें इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना है। अगर इस फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं करना होता तो ये प्रश्न बहुत छोटा होता, सिर्फ मैं इसको तीन लाइन में लगा देता, पर ये पेपर में लिखकर आएगा कि भैया इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके दिखाओ, राइट। तो हम लोग क्या करेंगे, कुछ ऐसा करेंगे ताकि सेक और टैन बने। टैन कैसे बनेगा, अगर साइन के नीचे कॉस आ जाए टैन बन जाएगा, इस वन के नीचे कॉस आ जाए तो बन जाएगा टैन, सेक बन जाएगा। तो ऊपर से कुछ कॉमन लेते हैं। क्या कॉमन लेते हैं ऊपर से मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग कॉमन क्या ले लें ताकि हमारे पास क्या बन जाए, वन भी आ जाए, टैन भी हो जाए और ये सब हो जाए। तो ऊपर से कॉस कॉमन लेते हैं। कैसे, समझने की कोशिश करिएगा। अब आप बोलोगे सर इसमें तो कॉस लिखा ही नहीं है, यही तो इस प्रश्न का बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें तो कॉस लिखा ही नहीं है। तो एक ट्रिक है, जिसमें भी कॉस नहीं लिखा होगा और हम जबरदस्ती कॉमन लेंगे तो उसमें वो नीचे बटे में आएगा। तो यहां पे आ गया हमारे पास साइन थीटा और बटे में कॉस थीटा। अब आप बोलोगे सर क्यों आ गया, तो मैं कारण भी बताऊंगा आपको। ये वन आ गया और इसमें आ गया हमारे पास वन अपॉन कॉस थीटा। अब आखिर सर ये क्यों आ गया, जरा समझाइए सर क्यों आया। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा। मेरे पास मान लीजिए लिखा है साइन थीटा, फिर लिखा है हमारे पास माइनस का कॉस थीटा और प्लस का वन। अब मैं एक काम करता हूं, इसमें ऊपर कॉस थीटा से गुणा कर देता हूं और नीचे भी कॉस थीटा से गुणा कर देता हूं। कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। यहां पर भी मैं कॉस थीटा से गुणा कर देता हूं और यहां पर भी गुणा कर देता हूं। अब सोचिए कि ये वाला कॉमन हो गया इतना, तो बचा क्या? बचा साइन बटे कॉस, बचा यहां से वन और यहां से बचा वन अपॉन कॉस। यानी ए ये है कॉन्सेप्ट। नहीं समझ में आया कॉन्सेप्ट तो आप जो चीज मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि भैया जबरदस्ती कॉमन लेंगे और जो जिसके पास नहीं होगा कॉस उसके नीचे बटे में आ जाएगा। सेम काम इधर भी कर दो, यहां भी कॉस थीटा कॉमन ले लो। अब बचेगा साइन बटे कॉस, तो ये आ गया साइन थीटा बटे कॉस थीटा। फिर यहां से बचा कॉस थीटा था तो ये आ गया वन, और फिर ये माइनस का वन था तो वन अपॉन कॉस थीटा हो गया। I hope मेरे प्यारे बच्चों यहां तक आप लोगों को क्लियर समझ में आ गई होगी बात। और ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है और हर साल पेपर में आता है। कोई भी आप लोग बोर्ड पेपर के लिए इस पर रिस्क लेकर के नहीं जाओगे, अभी से तैयार करके जाओगे, ठीक है, अभी से तैयार करके जाओगे, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये बात हो गई, समझ में आ गई। कॉस से कॉस काट देंगे। अब क्या बचा हमारे पास? मेरे पास बचता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा। तो इस साइन थीटा बटे कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं? इसको लिख सकते हैं हम लोग टैन थीटा, क्योंकि साइन थीटा बटे कॉस थीटा बराबर क्या होता है? ये होता है टैन थीटा होता है। और ये वन को वन लिख दिया बच्चों, और ये वन अपॉन कॉस को क्या लिख सकते हैं? इसको लिख सकते हैं सेक थीटा लिख सकते हैं। फिर नीचे लाइन खींच दी। फिर हमने देखा साइन बटे कॉस है ना, तो फिर इसको इसके लिए क्या करेंगे? इसके लिए भी हम लोग टैन लिख देंगे।
और फिर यहां से आ गया हमारे पास प्लस का वन और ये आ गया हमारे पास माइनस का कॉस थीटा। समझ गए? सॉरी माइनस का सेक थीटा, क्योंकि वन अपॉन कॉस को सेक बोलते हैं। ओके, यहां तक तो आराम से क्लियर। अब देखिए चूंकि हमें क्या करना है, हमें ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। कौन सा वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना है? ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। अच्छा, इस फॉर्मूले को हम ऐसे लिख सकते हैं ना, sec square theta minus tan square theta equal to one लिख सकते हैं। तो इस फॉर्मूले को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो हम लोग लिख सकते हैं sec square theta minus tan square theta equal to one, बिल्कुल लिख सकते हैं ऐसे। बोलो क्लियर है ना बच्चों यहां तक? एक बार फटाफट से बता दो, एक एक स्टेप बताऊंगा मैं, एक एक स्टेप बताऊंगा, कहीं पर भी आपको कोई डाउट नहीं होगा, राइट। तो अब हम कुछ ऐसा करें कि भाई हमारे पास सेक और टेन पास पास में आ जाए। तो ये वाला जो सेक है और जो ये वाला टेन है इसको पास में लिखते हैं। तो पहले लिखा सेक थीटा और प्लस का टेन थीटा और फिर माइनस का वन। क्या लिखा? पहले लिखा हम लोगों ने सेक थीटा और फिर लिखा हम लोगों ने टेन थीटा और फिर लिखा मेरे प्यारे बच्चों क्या, माइनस का वन लिख दिया। ऐसा क्यों किया? नीचे से कोई मतलब नहीं है, अब नीचे कुछ होगा भी नहीं, आखिरी तक सब पड़ा रहेगा। और मैं आपको ऐसी TRICK बता दूंगा लास्ट में कि आप खुद ही सोचोगे अरे सर इतना बढ़िया, यहाँ पे TRICK ही तो बताई मैंने आपको। अब देखो यहाँ से ये जो नीचे है ना, ये आखिरी तक लिखता चला रहेगा, ये बोझ बना रहेगा आप। तो ये क्या हो गया, टेन थीटा और फिर उसके बाद आ गया प्लस का वन और माइनस का सेक थीटा, ये आखिरी तक चलता ही रहेगा ऐसे। अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये वाला वन है, ये जो ये वाला वन है, इस वन की जगह पे एक फॉर्मूला इस्तेमाल कर दो। कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल कर दो? Sec square theta minus tan square theta. और ये चीज अभी मैं देखा हूं, sec square theta minus tan square theta, ये भैया यहां पे इस्तेमाल कर दो। क्लियर हुई यहां तक बात? ये जो सेक स्क्वायर थीटा और टेन स्क्वायर थीटा है, इसको इस वन की जगह पे लिख दो और समझो प्रश्न हो गया, अब कुछ नहीं बचा इसमें, है ना। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहां लिखूंगा सेक थीटा और फिर प्लस का टेन थीटा और माइनस है एक्चुअली मेरे प्यारे बच्चों, तो माइनस है तो इसलिए ब्रैकेट लगाना जरूरी है। और फिर आ गया हमारे पास सेक स्क्वायर थीटा और माइनस टेन स्क्वायर थीटा। तो I hope यहां तक तो क्लियर ही होगा होगा। तो आप चाहो तो ये बड़ा ब्रैकेट लगाओ, चाहो तो छोटा वाला ही लगा लो। ये लगा लिया, इस वन की जगह लिख दिया ताकि इसका इस्तेमाल हो जाए, ये फॉर्मूला यूज हो जाए। और नीचे, नीचे तो वही सर जो आखिरी में बचा हुआ है वही तो लटका हुआ चला रहेगा। तो ये आ गया भैया हमारे पास, नीचे से कोई मतलब नहीं है, वो ऐसे ही पड़ा रहेगा।
ठीक। यानी पहले स्टेप में मुझे कॉमन लेना है, दूसरे स्टेप में मुझे ये याद रखना है कि वन की जगह पे ये लिखना है, और फिर अब हमारे पास ये A square minus B square का फॉर्मूला लगेगा, ठीक है ना, क्लियर। तो बच्चों क्या होगा, देखो जो बच्चा देख रहा है शुरू से उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से समझ में आया। तो ये सेक थीटा और प्लस का टेन थीटा, ये वो क्लास नहीं है कि आप बीच से आओ और आपको लगे कि नहीं हम सर आराम से समझ में आ रहा है। तो ये सेक थीटा और प्लस टेन थीटा, यानी यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लग गया, A square minus B square. तो एक बार जोड़ते हैं और एक बार घटाते हैं, तो ये आ गया हमारे पास सेक थीटा और माइनस टेन थीटा। तो I hope मेरे प्यारे बच्चों यहां तक तो क्लियर हो गया होगा कि भाई ये दो बार क्यों लिखा गया, a plus B and a minus B, ये ए है, ये बी है, ये ए है और ये बी है, राइट। नीचे, नीचे तो वही जो इसके साथ बोझ बनता हुआ चला आ रहा है, क्या, टेन थीटा है ना, प्लस में वन एंड माइनस में सेक थीटा। बस एक लाइन का और बचा हुआ है और उसके बाद ये प्रश्न समझ लो खत्म हो गया है, ठीक। एक लाइन का और बचा हुआ है, तो चलिए भाई इसको थोड़ा छोटा कर दिया जाए या फिर नेक्स्ट पेज पे चलें, दूसरा पेज बना लेते हैं, एक एक दूसरा पेज बना लेते हैं बच्चों, है ना। बस एक सेकेंड, ये बना लिया सर ने दूसरा पेज, और यही पेज ला करके यहां रख देते हैं, ठीक। तो ये हम लोगों ने कर लिया। अब क्या करेंगे, देखो sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta, यही तो मुझे लाना है। देखो ऐसे कुछ करके लाना है, तो मैं इसको कॉमन ले लूंगा, है ना। यानी अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में क्या होगा कि मैं सेक थीटा और प्लस टेन थीटा को कॉमन ले लूंगा। अंदर क्या बचेगा, अंदर क्या बचेगा, अब देखो ध्यान से, कॉमन ले लिया मैंने तो यहां बचा वन, फिर बचा माइनस और फिर बचा ये ब्रैकेट। क्या बचा, ये बचा वन, मैं बहुत आराम से बता रहा हूं, फिर बचा माइनस, फिर ये बचा हमारे पास sec theta minus tan theta. पर एक चीज याद रखना है, ब्रैकेट नहीं लगाना भूलना, ठीक है, नहीं गलती हो जाएगी फिर। और बराबर का चिन्ह नीचे क्या था, वही टेन थीटा है ना, plus one and minus sec theta. अच्छा देखिए ये है sec theta plus tan theta, तो हमने लिखा sec theta plus tan theta, और इसको इसको ब्रैकेट को ओपन कर दो तो बच्चों वन आया, माइनस हुआ सेक थीटा, और फिर हुआ plus minus minus plus tan theta. अच्छा ये वाला जो ब्रैकेट अभी मैंने क्लोज किया है और जो ये नीचे वाला ब्रैकेट है, देखो सेम है ना, देखो सेम है ना बच्चों, देखिए क्या लिखा हुआ है? जैसे मैं आपसे बोलूं कि दो माइनस तीन प्लस पाँच और नीचे लिख दूं कि पाँच प्लस दो माइनस तीन, ऐसे कर दूं तो ऊपर भी आंसर जो है ना वो सेम ही तो आएगा कि देखो सर दो प्लस का है, सर तीन माइनस का है, सर पाँच प्लस का है, तो सर ये कट जाएगा, एक आएगा। तो वैसे ही ये भी है हमारे पास कि टेन हमारे पास कैसा था, टेन हमारे पास प्लस का, प्लस का, सेक माइनस का, वन प्लस का, ये वाला ब्रैकेट इससे कट गया, जो बचा उसको नोट कर लो। क्या बचा? Sec theta plus tan theta. मुझे बच्चों लाना क्या था? मुझे लाना था ये, पर मेरे पास आया क्या? मेरे पास ये आया। इसका मतलब मुझे आरएचएस भी लेना पड़ेगा, है ना। क्या है कि मुझे आरएचएस भी लेना पड़ेगा तब जाके कहीं पे ये सॉल्व हो जाएगा। और आरएचएस मात्र दो लाइन का है, ठीक है ना। आरएचएस क्या है? मात्र दो लाइन का है। तो चलिए भैया अब हम लोग आरएचएस लेते हैं। और आरएचएस पार्ट जो लिखा है वो लिखा है क्या मेरे लाल? आरएचएस पार्ट क्या लिखा है कि one upon sec theta and minus tan theta, ऐसे लिखा हुआ है। अब इसमें हम क्या कर दें, हर का परिमेयकरण करें, क्योंकि इसके अलावा तो और, और कोई तरीका नहीं है। तो हर का परिमेयकरण कर दो, हर का परिमेयकरण करने पर। और इस क्लास की पूरी पीडीएफ हम आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल GYANODAY KE GURU JI पर देंगे। आप हमारे टेलीग्राम चैनल GYANODAY KE GURU JI को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। बस आपको क्या लिखना है, टेलीग्राम पे लिखना है GYANODAY KE GURU JI, आ जाएगा, जिसपे लगभग 28 से उनतीस हजार बच्चे ऑलरेडी हैं। अभी ये क्लास की पीडीएफ वहीं पे जाके मिल जाएगी आपको। तो हमने एक बटे सेक थीटा और टेन थीटा लिखा। अब देखिए क्या करते हैं, कैसे करेंगे हम लोग लिखेंगे कि एक बटे sec theta minus tan theta, इसके उल्टे चिन्ह से ऊपर नीचे गुणा किया जाता है, तो इसका माइनस प्लस माइनस में चिन्ह है तो sec theta minus tan theta ना करके प्लस टेन थीटा करेंगे, और यहाँ पे sec theta plus tan theta. अब एक दिमाग लगाओ, वही चीज माइनस में है और वही चीज कैसी है, प्लस में है, यानी ये तो फॉर्मूला फिर से यूज हो रहा है, कौन सा, ए माइनस बी और ए प्लस बी, जिसको क्या लिखोगे, sec square theta minus tan square theta, और इसकी जगह पे हम वन लिख सकते हैं, sec square theta minus tan square theta, और ये आ गया sec theta plus tan theta. तो बच्चों ये तो वन हो गया, जो बचा वो क्या बचा, वो बचा sec theta plus tan theta. और यही हम लोगों को क्या करना था, यही हम लोगों को क्या करना था, प्रूफ करना था। तो हमने देखा कि जो हमारा एलएचएस पार्ट था और जो आरएचएस पार्ट था वो आपस में क्या आ गया, बराबर आ गया, यानी क्वेश्चन क्या हो गया भाई, प्रूफ हो गया। एक बार मैं आपको फिर से समझाता हूं, पूरे क्वेश्चन की ट्रिक बताता हूं। सबसे पहली ट्रिक बच्चों हम लोगों ने कहां लगाई, जब हम लोगों ने कॉस थीटा को कॉमन ले लिया, ये हमारी पहली ट्रिक थी। कॉस लेने के बाद जिसके जिसके पास कॉस नहीं था उसके नीचे बटे में आ गया, ये कट गए। फिर दूसरी ट्रिक ये थी कि भैया आपने क्या किया, इसको ऐसे लिखा कि पहले सेक बाद में टेन और बाद में वन।
और जो लास्ट में वन था इसकी जगह पे ये फॉर्मूला उतार दिया क्योंकि इन्होंने कहा था। फिर A square minus B square लगा दिया और ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद कॉमन ले लिया, ये बचा, कॉमन लेने के बाद कट गया, और कटने के बाद जो बचा वो मैच नहीं कर रहा था, तो आरएचएस लिया। आरएचएस लेने के बाद हर का परिमेयकरण कर दिया, नीचे वाला बन गया A square minus B square और sec square theta minus tan square theta equal to one होता है। तो ये नीचे वाला गायब हो गया और ये ऊपर वाला बच गया, और ये देखिए दोनों पार्ट बराबर आ गए। अब एक बार फायर इमोजी हो जाए भाई, अब एक बार फायर इमोजी हो जाए तो मुझे पता चलेगा कि मेरे बच्चों को बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। एक बार फायर इमोजी हो जाए, और जो बच्चे बिल्कुल नए हैं घबराए नहीं, इस प्रश्न के बाद दूसरा प्रश्न करेंगे हम लोग, है ना, समझ गए। और दूसरी चीज मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप बीच से समझने की कोशिश करोगे प्रश्न को तो फिर आपको समस्या होगी, है ना। अब ये जैसे नया प्रश्न है, देखो क्या लिखा है नया प्रश्न, ऐसे लिखा हुआ है हमारे पास, क्या कि कॉस और फिर ऐसे और ये ऐसे करके मुझे लाना क्या है टू सेक ए। ये वाला जो प्रश्न है ना ये 2024 में आया है। 2024 में कितने नंबर का आया है बेटा? फोर मार्क्स का आया हुआ है। कितने नंबर का आया हुआ है? फोर मार्क्स का आया हुआ है। तो अब आप सोचो कि ये हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना, ये कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना। तो चलिए भैया सबसे पहले इसका भी हम लोग क्या उतारेंगे भैया, लेफ्ट हैंड हाई साइड, और ये आ गया हमारे पास कॉस ए, और फिर बच गया बच्चों हमारे पास वन प्लस साइन ए, और फिर यहां से आया हमारे पास वन प्लस साइन ए, और फिर ये आ गया हमारे पास कॉस ए। अच्छा लाना क्या है मुझे, मुझे लाना है टू सेक ए। अच्छा दिमाग लगाइए, बस फायर इमोजी को रोक दीजिए, दिमाग लगाइए, टू को टू पड़ा रहने दो और सेक को क्या लिख सकते हो, वन अपॉन कॉस। यानी अगर मैं इसको देखूं तो मुझे टू अपॉन कॉस ए अगर मुझे मिल जाए तो फिर ये आ जाएगा, यानी टू अपॉन कॉस ए मिल जाए तो आ जाएगा। तो हम किसी प्रकार से टू अपॉन कॉस बनाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं बनेगा कि नहीं। सबसे पहली चीज इसमें क्या कर सकते हो, एलसीएम ले सकते हो, क्योंकि पहले से ही साइन कॉस में बदला हुआ है, तो एलसीएम ले लो। क्या आएगा एलसीएम, ये आएगा वन प्लस साइन ए। मैं एक एक स्टेप आपको समझाऊंगा। वन प्लस साइन ए, और ये आ गया हमारे पास कॉस ए। अच्छा देखो वन प्लस साइन ए से वन प्लस साइन ए खत्म, तो फिर कॉस बचाएगा बचेगा और कॉस का कॉस से गुणा हो जाएगा, तो ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए। फिर देखो कॉस से कॉस खत्म, वन प्लस साइन ए बचा और फिर वन प्लस साइन ए ऊपर भी है, तो ये आ जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर।
है ना। आ गई मेरी बात समझ में, क्लियर। अब देखो क्या करेंगे इसको, ये आएगा कॉस स्क्वायर ए, है ना, फिर प्लस वन, वन आ गया। और अब देखो क्या है, ये इस ब्रैकेट खोलो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर, फिर साइन का स्क्वायर, और फिर two into one into sine. क्यों? क्योंकि ये टू ए बी वाला पार्ट खोल दिया हमने। तो ये क्या फॉर्मूला लगाया, A, A square plus B square plus two A B. और नीचे वाले को मत छेड़ो क्योंकि हमें कॉस लाना था, कॉस आ चुका है, तो इसको हमें ऐसे पड़ा रहने देना है। त्रिकोणमिति क्या कहती है कि मुझे प्रैक्टिस जितना कर लोगे मैं उतना समझ में आऊंगी, है ना। तो ये आ गया फिर कॉस और ये आ गया हमारे पास साइन। अब देखो बच्चों ध्यान से सुनो, ये वाला कॉस जब इस वाले साइन के साथ मिलेगा तो क्या बना देगा, वन बना देगा। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला होता है ना, cos square sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो यहां से बन गया हमारे पास क्या, वन, वन आ गया, और एक ऑलरेडी वन दिया गया है, बस दो लाइन को बचा प्रश्न। और फिर ये आ गया टू साइन ए, तो ये आ गया भैया टू साइन ए आ गया, और नीचे क्या है, वन प्लस साइन ए और इनटू में क्या, कॉस ए। अब देखो ये वन वन क्या हो जाएगा, टू, यानी two plus two sine A, मात्र दो लाइन का प्रश्न बचा हुआ है। और फिर उसके बाद ये वन प्लस साइन ए, नीचे वाला देखो वैसे ही चलता हुआ आ रहा है, ऊपर से कुछ कॉमन मिलेगा क्या, टू कॉमन मिल गया ऊपर से, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन प्लस साइन ए, और नीचे भी क्या है, वन प्लस साइन ए। देखो ऊपर नीचे दोनों ब्रैकेट एक जैसे बना दिए सर ने, तो ये दोनों ब्रैकेट क्या हो जाएंगे अभी, खत्म हो जाएंगे, अर्थात कट जाएंगे मेरे बच्चों। बचा क्या, बचा हमारे पास टू अपॉन कॉस ए, और टू अपॉन कॉस ए को हम क्या लिखते हैं, टू अपॉन कॉस ए को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग टू सेक ए। कैसे लिख सकते हैं, देखो ध्यान से समझना, इसके साथ इंटू में वन तो है ही है, है ना, वो लिख सकते हो, और वन अपॉन कॉस को क्या लिख सकते हो, सेक, तो ये आ जाएगा हमारे पास सेक, तो ये आ गया टू सेक ए। यही तो हम लोगों को प्रूफ करना था, यही तो प्रूफ करना था। यानी पहले स्टेप में क्या किया हम लोगों ने, बस एलसीएम ले लिया, फिर हमने ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दिया, फिर हमने कहा कि ये दोनों मिलाकर के वन हो जाएंगे क्योंकि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। ये वाला वन मिला, फिर वन का स्क्वायर भी वन हुआ, यानी वन वन, फिर कितना हो जाएगा टू, और फिर हमने कॉमन लेके काट दिया और प्रश्न सॉल्व हो गया। ठीक है, अब एक जल्दी से बता दो भाई कि कितने लोगों को ये प्रश्न आराम से समझ में आ गया भाई, क्लियर है? आगे चलूं?
गुड। एक चीज मैं देख रहा हूं, जब जब हम लोग एमसीक्यूज वाला सेशन करते हैं आपकी संख्या क्लास में बढ़ जाती है। जैसे ही मैं थोड़ा कठिन प्रश्न लाता हूं कि भैया चलो आप लोगों को पढ़ा दूं, तो आप लोगों का मन वाना लागत है मुन्ना, है ना, मन नहीं लगता है। पर कोई बात नहीं, अभी भी लगभग सत्रह से अट्ठारह अट्ठारह सौ बच्चे के आसपास हैं, ठीक है ना। तो यहां तक समझ में आ गई इतनी बात, आगे चलूं, अगले पे आओ। अब ये देखो, ये वाला प्रश्न 2023 में आया है। कितने नंबर का पूछा गया था 2023 में? चार नंबर का। और मैं बता दूं, आप अभी हंसोगे, 2024 में ये एक नंबर का एमसीक्यू आया है भैया, एक नंबर का एमसीक्यू आया। तो ये नाइंसाफी कर दी ना। अब इन्होंने एमसीक्यू क्यों दिया था? क्योंकि भैया एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एमसीक्यू के फॉर्मेट में दिया हुआ है, ठीक। चलिए अब इस प्रश्न में मुझे ये दिया है और मुझे ये लाना है। हम इसको दोनों तरफ से लगा सकते हैं और दोनों तरफ से आंसर आ सकता है, परंतु अगर हम इसको इस साइड से लगाएं मेरे बच्चे तो ज़्यादा आसानी से होगा, ऐसा मेरा एक्सपीरियंस कहता है। तो हम इसको इधर से लगाएंगे। और फिर आपको बता दें कि अगर कुछ ऐसा दिख जाए कि ऊपर घट रहा हो नीचे जुड़ रहा हो, तो आप उसी पक्ष से करोगे, आसानी से होता है प्रश्न, ठीक। चलिए हल करते हैं। हल में हम लोग क्या उतारेंगे? आरएचएस। और बहुत छोटा सा प्रश्न है, बहुत मस्त प्रश्न है। क्या है? One plus one minus cos theta और नीचे आ गया वन प्लस कॉस थीटा। ऐसे ही तो है। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहां करेंगे हर का परिमेयकरण। क्या? हर का परिमेयकरण। तो यहां लिख देंगे कि हर का परिमेयकरण। क्यों करेंगे? क्योंकि इसके अलावा और कुछ कर नहीं सकते, है ना। हर का परिमेयकरण करने पर, और जब तक हर का परिमेयकरण नहीं करेंगे तब तक स्क्वायर नहीं बन पाएगा ये वाला, है ना। तो हमने लिखा वन माइनस कॉस थीटा और इसको लिखा वन प्लस कॉस थीटा। बड़े आराम से एक्सप्लेन करेंगे सारी चीजों को। ये आ गया भैया इतना, है ना। अच्छा अब देखो हर के परिमेयकरण में ये नीचे प्लस है ना, तो ऊपर नीचे हम वन माइनस कॉस थीटा से गुणा कर देंगे। हर के परिमेयकरण में वन माइनस कॉस थीटा से गुणा करेंगे। अच्छा ये वन माइनस कॉस थीटा और ये वन माइनस कॉस थीटा, ये कितनी बार है? दो बार है। तो ये आ गया हमारे पास वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर हो गया दो बार। और नीचे देखो एक बार वही चीज प्लस में है, एक बार वही चीज माइनस में है, यानी a plus b a minus b, तो a square minus b square. तो ये आ गया ए स्क्वायर और माइनस B square. अब देखिए जरा ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा बच्चों, वन माइनस कॉस थीटा इसको ऐसे ही पड़ा रहने दो, क्यों? क्योंकि हमने देखा कि ऊपर स्क्वायर आ चुका है। अब नीचे वाले को देखो, ये लिखा है कि वन, इसको वन ही बोलोगे, और ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा। तो वन और माइनस कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, जल्दी बताओ लिख करके, बताओ जल्दी से कि वन माइनस कॉस थीटा बराबर, जिनको क्वेश्चन नंबर दो नहीं समझ में आया है घबराए नहीं, उस तरीके का भी एक और प्रश्न है प्रैक्टिस के रूप में, वो भी करेंगे। तो one minus cos square theta बराबर क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। तो ये आ गया भैया वन माइनस कॉस थीटा और इसका होल स्क्वायर है, और नीचे वाले को लिख सकते हो साइन स्क्वायर थीटा। अच्छा, इस पर भी है स्क्वायर, इस पर भी है, तो एक ही में ना दोनों बंद कर दो, तो ये आ जाएगा वन माइनस कॉस थीटा और ये आ गया हमारे पास साइन थीटा। इसको पूरे का स्क्वायर कर दो। पूरे का क्यों किया गुरुजी, पहले ये बताओ। देखो हमें पूरे का तो लाना है। अब एक कॉन्सेप्ट बताते हैं, जैसे मान लो मैं लिखूं तीन माइनस चार बटे में पाँच, ऐसे लिख दूं मैं, और मैं बोलूं कि ये क्या लिखा है, तो आप बोलो सर तीन माइनस चार बटे पाँच, तो मैं बोलूं ऐसा करो तीन बटे पाँच ऐसे कर दो और माइनस लगा के चार बटे पाँच लिख दो, तो क्या ये गलत होगा? ये पाँच एक बार नहीं, अब तो दो दो बार हो गया। वैसे ही तो यहाँ भी कर सकते हैं कि वन अपॉन साइन और कॉस बटे साइन कर सकते हैं। तो इसको हमने लिखा वन अपॉन साइन और फिर इसके बाद माइनस कॉस बटे साइन, एलसीएम ले लोगे फिर से वही आ जाएगा। तो इसको हमने अलग अलग कर दिया। और वन अपॉन साइन को क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो कॉसेक थीटा, और साइन अपॉन कॉस को क्या लिख सकते हो, कॉस अपॉन साइन को इसको क्या लिख सकते हो, कॉट थीटा, क्योंकि ये कॉट थीटा बराबर फॉर्मूला होता है। आप देखो आ गया वही। फिर से समझाते हैं। सबसे पहले एलएचएस उतारा और फिर उसके बाद हर का परिमेयकरण किया। सबसे पहले एलएचएस उतारा और फिर हर का परिमेयकरण कर दिया, इसको दोनों को एक ब्रैकेट में बंद कर दिया और आखिरी तक वही लिखते हुए चले गए, कहीं छेड़छाड़ नहीं किया। नीचे A square minus B square का फॉर्मूला बन गया था और इसको हम साइन स्क्वायर लिख सकते थे, तो यहाँ इसको हमने साइन किया, फिर दोनों को एक ब्रैकेट में बंद कर दिया और अलग अलग करके आंसर आ गया, है ना? समझ गए? दोनों को बंद कर दिया और अलग अलग करके आंसर आ गया। ऐसे प्रश्न आता है हमारे बोर्ड पेपर में। क्या यहां तक समझ में आ गई इतनी बात? एक बार फटाफट से बताइएगा, फिर मैं आगे कंटिन्यू करूंगा। और एक बात और बताते हैं, अपना परिवार एक मिलियन होने वाला है और लगभग हम लोग उससे अभी पचास हजार दूर हैं, मात्र पचास हजार। कितना बेटा? मात्र पचास हजार। और आप सोच के देखो कि जब हमारी संख्या मात्र पचास हजार दूर है तो भाई फटाफट से अगर आप लोग इसको शेयर करोगे अपना चैनल तो अपनी संख्या बढ़ जाएगी भैया, है ना। तो आप लोग सारे बच्चे जितने भी देख रहे हैं इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को शेयर करिए, जल्दी जल्दी से पचास हजार हो, हम आप लोगों के लिए कुछ सरप्राइज लेकर के आए, ठीक है। चलें, चलिए अगला प्रश्न कर किया जाए। अब ये देखो प्रश्न, ये लिखा है, क्या लिखा है, सिद्ध करके बताना है कि ये और बराबर में ये लाना है। अब क्या करेंगे, इसको उठाएंगे और फिर उसके बाद सॉल्व करेंगे। अब आपको बताते हैं एक बात, ये प्रश्न देखने में जितना हल्का लग रहा है ना, वास्तव में इतना हल्का है नहीं। ये प्रश्न जानते हो कितने नंबर का है? ये प्रश्न है छह नंबर वाला। बहुत बेहतरीन सा प्रश्न है, बहुत बेहतरीन सा है और बहुत मस्त प्रश्न है। सॉल्व किया जाए। देखो पहली चीज कि अगर हम इसको साइन कॉस में ना बदलें, ऐसे ही मान लो इसको हम सॉल्व करना स्टार्ट करें, तो फिर हमारे सामने कुछ समस्याएं खड़ी हो जाएंगी, फिर हमको लास्ट में फिर से साइन कॉस में बदलना ही पड़ेगा। तो इसको हम पहले ही साइन कॉस में बदल लेंगे, ये हमारा एक्सपीरियंस कहता है, ठीक। तो आप सबसे पहले इसको साइन कॉस में बदल लो, क्योंकि टेढ़ी मेढ़ी ये खिचड़ी जो पकी है इसको साइन कॉस में बदलने से ये प्रश्न बड़ा आसान हो जाएगा। चलिए इसको साइन कॉस में बदलते हैं। तो सबसे पहले हमने अपना लेफ्ट हैंड साइड उठाया मेरे मुन्ना, और फिर उसके बाद हमने लिखा टेन थीटा, और फिर उसके बाद बटे में one minus cot theta tan theta, और फिर हमने लिखा वन माइनस कॉट थीटा, और बीच में लगाया प्लस, और फिर ये आ गया कॉट थीटा, और फिर नीचे लिख दिया वन माइनस टेन थीटा। पहला काम साइन कॉस में बदलो। तो इस टेन थीटा को अगर हम साइन कॉस में बदलेंगे तो क्या होगा, साइन बटे कॉस। तो ये आ गया मुन्ना हमारे पास साइन थीटा बटे कॉस थीटा, हो गया। लाइन खींचा और यहाँ पे क्या है, प्लस है। फिर इस कॉट को क्या लिख सकते हो, कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अभी देखना सब कट जाएगा, कुछ बचेगा नहीं। फिर यहां बचा हमारे पास वन, और इसको लिख सकते हो कॉट को वन अपॉन, इसको लिख सकते हो कॉस अपॉन, क्योंकि कॉस साइन बदल रहे हैं तो कॉस अपॉन साइन थीटा। ऐसे करके ही सॉल्व होगा, क्योंकि अगर आपने इसको टैन में बदलने की कोशिश करी तो फिर ये प्रश्न कठिन हो जाएगा, याद रखिएगा। फिर उसके बाद यहां पे आया वन प्लस ये आ गया साइन थीटा, और बटे में कॉस थीटा। अभी देखना इतना आसान बन जाएगा ये। अब बच्चों क्या होगा, इसमें एलसीएम ले लो, यहां भी और यहां भी एलसीएम ले लो, इन दोनों जगह पे एलसीएम ले लो, ठीक है, इन दोनों जगह पे एलसीएम ले लो, क्योंकि और कोई तरीका तो है नहीं, एक मात्र चारा एलसीएम लेना। तो चलिए भैया एलसीएम लेते हैं। इसमें अगर एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, देखो इसमें एलसीएम लेते हैं तो आएगा sine theta minus cos theta और फिर आ जाएगा नीचे हमारे पास साइन थीटा। ठीक, यहां पर भी एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, कॉस थीटा प्लस का साइन थीटा मेरे बच्चों, और फिर नीचे आएगा हमारे पास कॉस थीटा। क्लियर? यहाँ अच्छा माइनस है ना, तो यहाँ माइनस कर दो, यहाँ भी माइनस कर दो, यहाँ भी और यहाँ भी। ठीक, क्लियर हो गई इतनी बात। अब ये साइन बटे कॉस है ना, तो इसको साइन बटे कॉस ही पड़ा रहने दो, इसको भी साइन बटे कॉस बटे साइन ही पड़ा रहने दो। अब देखो बटे का बटा है तो पलट करके लिख दो, बटे का बटा होता है तो क्या करते हैं, पलट करके लिखते हैं। तो हमने क्या लिखा, साइन बटे कॉस, हमने लिखा बच्चों साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, और इसको हमने पलट करके लिख दिया तो साइन ऊपर जाएगा और साइन थीटा कॉस थीटा नीचे आएगा, पलट जाता है ये, तो ये आएगा साइन थीटा और फिर आ जाएगा हमारे पास साइन थीटा और माइनस का कॉस थीटा, बीच में प्लस। सेम काम इधर भी होगा, तो क्या आएगा कॉस थीटा और फिर उसके बाद बटे में साइन थीटा इंटू पलट जाएगा तो कॉस थीटा ऊपर और नीचे आएगा cos theta minus sine theta. समझ गए? इतनी बात क्लियर हो गई कि नहीं, है ना? हमने क्या किया, सिर्फ अभी हमने साइन कॉस में बदला, एलसीएम लिया, पलट कर लिखा, इसके अलावा कुछ नहीं किया है अभी तक। क्या यहां तक समझ में आया? एक बार फायर इमोजी हो जाए। सर जी मैंने तो कर लिया, वेरी गुड, मैं पढ़ा रहा हूं ना तो धीरे धीरे ही तो करूंगा। सर जी कैसे पता चलेगा कि साइन थीटा कॉस थीटा में बदलना है? बेटा जब भी ऐसे से खिचड़ी वाला प्रश्न आ जाए, साइन टैन हो कॉट हो ऐसा कुछ हो जाए, तो आप सबको साइन थीटा कॉस थीटा में ही बदलना, ठीक, आराम से प्रश्न हो जाता है। तो चलिए भैया साइन को साइन से गुणा कर दिया मैंने, तो क्या आएगा साइन स्क्वायर थीटा, है ना। फिर उसके बाद बटे में देखो, बटे में हुआ हमारे पास कॉस थीटा और फिर आया ब्रैकेट में Sine theta minus cos theta. फिर यहां पर लॉजिक लगेगा, आप देखना ध्यान से, ये आ गया कॉस स्क्वायर थीटा, बस थोड़ा सा ही बचा है प्रश्न। फिर ये आया हमारे पास साइन थीटा और ये आ गया हमारे पास कॉस थीटा और माइनस साइन थीटा। अब एक चीज मैं आपको बताता हूं, जैसे अगर मैं आपसे बोलूं, मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं बोलूं कि तीन और फिर उसके बाद पांच माइनस दो, बीच में प्लस लगा दूं, यहां लिख दूं चार और इसको लिख दूं दो माइनस पांच, मैं बोलूं इसको सॉल्व करके दिखाओ, बोलोगे सर वेरी वेरी सिंपल कर देंगे। पर अगर मैं बोलूं नहीं इसको फिर एलसीएम लेकर के करके कर दिखाओ, तो फिर आप क्या करोगे, बोलो सर देखो पांच माइनस दो है और दो माइनस पांच है, इनका अगर सर हम एलसीएम लेंगे तो सर ये दोनों एक जैसे हैं, बस चिन्ह इनके विपरीत है, यहाँ पे दो प्लस का है, यहाँ पे दो माइनस का है। ऐसी सिचुएशन में हम क्या करते हैं, हम इसको पांच पहले लिखेंगे, दो बाद में लिखेंगे और बीच में माइनस ही लगाएंगे। ऐसा इसलिए करेंगे ना ताकि ये दोनों एक जैसे बन जाएं। तो अब यहां पर यही सिचुएशन हमको मिल रही है कि यहां पर देखो और यहां पर देखो, ये दोनों ब्रैकेट एक जैसे ही हैं, बस फर्क इतना है कि यहां साइन थीटा प्लस में है, यहां माइनस में है, यहां कॉस थीटा माइनस में है और यहां कॉस थीटा प्लस में है। अगर ऐसी सिचुएशन बन जाए मेरे मुन्ना, तो हम एक काम करते हैं, क्या करते हैं, गौर से सुनना, यही है इस प्रश्न की सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अब हम क्या करेंगे, ये साइन पहले और कॉस बाद में लिखेंगे। क्या करेंगे, साइन थीटा को पहले लिख देंगे और कॉस थीटा को बाद में लिख देंगे। ऐसा इसलिए करेंगे ताकि ये दोनों एक जैसे बन जाएं। परंतु जैसे मान लो मैं बोलूं कि पांच माइनस दो है तो आंसर तीन आएगा, पर मैं बोलूं दो माइनस पांच है तो आंसर कितना आएगा, तो आंसर आएगा माइनस का तीन। यानी अब इसको आंसर दिए तीन दे रहा है और ये माइनस तीन दे रहा है, यानी जैसे मैंने इनके स्थान बदले, इस प्रश्न इस उत्तर के आगे माइनस आ गया। तो इसी प्रकार से जैसे ही मैं इनके स्थान बदल दिया हूं, देखिए कॉस को यहां और साइन को यहां कर दिया हूं, तो इनके आगे यहां पर माइनस आ जाएगा और यहां जो माइनस आएगा वो इसको माइनस कर देगा। देखिए ये तो थी समझने वालों समझने वाले लोगों की बात। अब जो रट्टा मारते हैं उनके लिए एक चीज बोलूंगा कि देखो ध्यान से, ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट एक जैसे नहीं है, एक जैसा बनाएंगे तो प्लस की जगह माइनस हो जाएगा, इनके स्थान बदल दो। ये रट्टा हो गया भैया कि हमने क्या बताया कि इनके स्थान बदल दो, आगे माइनस कर दो, ये रट्टा हो गया। कॉन्सेप्ट कहता है कि भैया क्यों हुआ, क्योंकि हमने कॉमन लिया माइनस। समझ गए, समझ गए ना मुन्ना? तो अब यहां से प्रश्न बड़ा आसान हो गया, बस अब आपको इसमें एलसीएम लेना है और खत्म। ठीक, तो बच्चों क्या हुआ, ये आ गया हमारे पास साइन, पहले इसका एलसीएम ले लो, ठीक है, पहले इसका एलसीएम लेते हैं।
और फिर खत्म हो जाएगा प्रश्न। क्या है ये आगे हमारे पास, देखो एलसीएम कैसे लेंगे, ये दोनों ब्रैकेट एक जैसे हैं ना, तो इसको पहले लिख लो। तो ये आ गया साइन थीटा और माइनस कॉस थीटा। आपने पहले चैप्टर में पढ़ा था कि एलसीएम कैसे लिखते हैं, जो चीज कॉमन होती है उसको लिखते हैं, फिर जो बच जाता है उसको लिखते हैं। तो ये दोनों ब्रैकेट कॉमन है और साइन थीटा और कॉस थीटा आगे पीछे कर सकते हो, कहीं भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक, अब देखो ये ब्रैकेट से ब्रैकेट खत्म, कॉस से कॉस खत्म, साइन बचा ना, इस साइन का जब इस साइन स्क्वायर से गुणा होगा तो यहां पे साइन की घात तीन आ जाएगी। कैसे हुआ? इस ब्रैकेट से ये ब्रैकेट खत्म, कॉस से कॉस खत्म, साइन बचा और साइन का गुणा इस साइन स्क्वायर से हुआ तो इसके ऊपर तीन घात आ गई। सेम काम इधर भी देखो, सेम काम इधर भी देखो कि ये ब्रैकेट से ब्रैकेट खत्म, साइन से साइन खत्म, कॉस बचा और इस कॉस का गुणा कॉस स्क्वायर से हुआ तो ये कॉस की घात तीन हो गया। आप पूरे यूट्यूब पे छान मारोगे, आपको कोई भी हिंदी माध्यम में ऐसा इस तरीके से, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं ही पढ़ा रहा हूं, बहुत सारे महारथी टीचर हैं, बहुत बेहतर बेहतर टीचर हैं जिनको अथाह नॉलेज है, लेकिन वो अपने नॉलेज को इस तरीके से यूट्यूब पे फ्री में शेयर नहीं करते हैं, क्योंकि समस्या समय की होती है। हमारे पास भी बच्चों समय की समस्या है। आपको मैं बताऊं, पूरा दिन काम करता हूं, सुबह नौ बजे से हम ऑफिस के अंदर एंट्री करते हैं, दस बजे से हमारा काम चालू हो जाता है, सुबह दस बजे से सब काम शुरू होता है, तो रात में हम मान के चलो कि रात में दस बजे तक ही ये काम चलता रहता है, और सुबह दस से रात में दस तक हमारी बस रूम से बाहर निकलते हैं सिर्फ और सिर्फ खाने के लिए, इसके अलावा किसी दूसरे काम के लिए, हाँ टॉयलेट वगैरह जाना है तो मैं भी वो जा सकते हैं, इसके अलावा रूम से बाहर नहीं निकलते हैं। क्यों? ताकि मेरे बच्चे को अच्छे से पढ़ने को मिले। आप लोगों को लगता होगा बस सर आए, बोर्ड खोला, पढ़ाने लगे। भाई ये सब चीजें बनानी पड़ती हैं, क्वेश्चन लिखना पड़ता है, प्लस माइनस चेक करना पड़ता है कि पढ़ाते टाइम कहीं इधर उधर ना हो जाए, है ना। एक एक चीज लिखनी पड़ती है, बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। क्लास स्टार्ट करने से पहले इधर भी कंप्यूटर लगा है, इधर भी कंप्यूटर लगा है, इधर भी वाईफाई है, इधर भी वाईफाई है, ये कैमरा, वो एसी, इधर भी लाइट, इधर भी बोर्ड, नीचे भी बोर्ड, सामने भी, हर तरफ देखना पड़ता है। और जब मैं पढ़ाता हूं तो आप देखते होंगे कभी मेरी नजर इधर जरूर जाती है, इधर इधर इसलिए जाती है, इधर एक सिग्नल लगा हुआ कि मेरी आवाज सही से बच्चों तक पहुंच रही है कि नहीं, कितने डेसिबल चल रही है आवाज, सारी चीजों को चेक करना पड़ता है, है ना। कितना इंटरनेट की स्पीड आ रही है, कोई लैगिंग तो नहीं हो रही क्लास में। इधर क्लास चलती रहती है, इधर मैं देखता रहता हूं, इधर नहीं देखता हूं क्योंकि इधर मैं सिर्फ कमेंट देखता हूं, और इधर देखता हूं तो मुझे ये पता चलता है कि प्रॉपर चल रही है कि नहीं, ग्रीन सिग्नल शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
तो बहुत सारी चीजों को मिला करके तब मेरे प्यारे बच्चों क्लास होती है। ऐसे नहीं होती कि बस टीचर आया पढ़ाने लगा। तो इसलिए हर एक चीज की वैल्यू को समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और उन लोगों से मुझे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता जो लोग निगेटिव बोलते हैं। जो लोग निगेटिव बोलते हैं वो अपने अंदर कमियां ना ढूंढ करके दूसरों के अंदर क्या करते हैं, कमियां ढूंढते हैं। और जो इंसान अपने अपने अंदर कमियां ना ढूंढ करके दूसरों के अंदर कमियां ढूंढता है वो सिर्फ जिंदगी भर कमियां ही ढूंढता रह जाता है। वो हमेशा कमियां ही ढूंढता रह जाएगा, कभी भी वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसलिए दूसरों के अंदर कमियां ढूंढ करके आप आगे बढ़ना सीखिए। हाँ, कमियां यदि आपके परिवार के कोई सदस्य है, आप बता सकते हो यार कि आपके अंदर ये कमी है, वो अलग बात है। पर दूसरे के अंदर कमी ढूंढना और फिर उसको बताना भी ना कि आपके अंदर ये कमी है, तो वो तो गलत बात है ना। तो ये इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया ताकि आपको भी पता हो कि भैया ऐसे क्लास नहीं चलती। अब देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज होगा और वो फॉर्मूला कौन सा यूज होगा मैं आपको बताता हूं। देखिए ध्यान से कौन सा फॉर्मूला यूज होगा। अब यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज होगा जो आप लोगों को पता होना चाहिए। क्या एक फॉर्मूला मैं यहां लिख रहा हूं, क्या बच्चों फॉर्मूला कि A cube minus B cube क्या होता है, एक ब्रैकेट में लिखते हैं ए प्लस बी, है ना। अगर माइनस होता है तो माइनस ही लिखते हैं ए माइनस बी, और फिर A square plus B square plus A B, ये होता है फॉर्मूला। अगर ये A cube plus B cube हो जाए तो A plus B, A square plus B square minus A B हो जाता है। समझ गए मुन्ना, इतनी बात क्लियर है? इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे हम लोग। अब इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे कहां पर, यहां पर करेंगे, और फिर उसके बाद ये प्रश्न कट पिट कर खत्म हो जाएगा। तो देखिए ध्यान से, नीचे वाले को ऐसे उतार दो, नीचे वाले को ऐसे उतार दो, क्या, साइन थीटा माइनस का कॉस थीटा मेरे बच्चों, फिर उसके बाद साइन थीटा और कॉस थीटा। क्लियर? अब ऊपर देखो A cube minus B cube, यानी एक ब्रैकेट में हम दोनों को घटाएंगे, sine theta minus cos theta. अब देखो दोनों ब्रैकेट मिल रहे हैं सेम, अभी कट जाएंगे, खत्म। फिर उसके बाद वन नहीं होगा, क्या होगा, ए स्क्वायर होता है ना, तो साइन का square, sine square theta plus B square होता है ना, यानी कि कॉस का स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि कॉस की जगह पर बी है, और प्लस ए बी यानी कि साइन थीटा बटे sine theta into cos theta, ये आ गया भैया।
ठीक, अब देखिए ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, सब खत्म। ये इससे कट गया, ये इससे थोड़ी ना कट पाएगा क्योंकि जुड़ रहा है। अब यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा है और ये कॉस स्क्वायर थीटा है। Sine square theta plus cos square theta is equal to one, यानी बचा one plus sine theta cos theta और साइन थीटा कॉस थीटा। लाना क्या है मुझे, सेक और कॉस सेक। तो क्या बचा वन, ये वन हो गया, one plus sine theta cos theta. क्या हुआ, क्या बचा मेरे बच्चे, one plus sine theta into cos theta, और नीचे क्या बचा, नीचे बचा साइन थीटा और इंटू कॉस थीटा। अगर हम इसको इससे काट दें तो गलत हो जाएगा, क्यों, क्योंकि मुन्ना ये जुड़ रहा है ना वन। तो अब देखो वही वाला कॉन्सेप्ट क्या कि तीन प्लस चार बटे पांच, तो क्या लिखते हैं, तीन बटे पांच चार बटे पांच, है ना। तो वही चीज एक बटा फिर ये बटा, तो अब आंसर हो जाएगा इसके बाद वन अपॉन साइन थीटा और डॉट कॉस थीटा। क्या बताया, वन अपॉन साइन थीटा और डॉट कॉस थीटा, ठीक, और फिर बीच में plus sine theta cos theta बटे साइन थीटा कॉस थीटा, दोनों कट जाएंगे, साइन थीटा कॉस थीटा आ गया आंसर, साइन थीटा और कॉस थीटा। अब देखिए ये कट गया, कट गया, क्या बचा अब, एक बटे साइन और एक बटे कॉस, क्योंकि इसमें कितने भी एक लगा सकते हो। तो एक बटे साइन को क्या लिख सकते हो, कॉस सेक थीटा, एक बटे कॉस को क्या लिख सकते हो, सेक थीटा, और फिर ये एक बचा यहां से। अब लाना क्या था, one plus sec theta cosec theta, क्या लाना था, वन प्लस सेक थीटा और कॉसेक थीटा। यानी ये क्वेश्चन इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भैया ये इसमें ये फॉर्मूला लगेगा, कुछ ट्रिक लगेगी, समझाता हूं मैं इसको। क्या किया मैंने, सबसे पहली चीज कि आप साइन कॉस में बदल दो। दूसरी चीज मेरे प्यारे बच्चों कि आप साइन कॉस में बदलने के बाद आप इसको उल्टा करके नीचे वाले को इस तरीके से लिख दो। ट्रिक कहाँ पे है कि भैया इस प्लस को माइनस करना है और यहाँ पे इनकी अदला बदली करनी है, ठीक। फिर उसके बाद एलसीएम लेना है तो यहाँ पे घात तीन हो जाएगी, फिर a cube minus b cube, तो एक बार ए माइनस बी, फिर ए स्क्वायर, फिर plus b square plus two a plus a b, लगाया फॉर्मूला। तो अब ये तो कट गया इससे, ये बचा इतना, इतना हो गया वन, तो आ गया one plus sine theta cos theta और बटे में साइन थीटा कॉस थीटा। मेरे मुन्ना हमने दोनों को अलग अलग कर दिया ये वाला रूल लगा करके, और उसके बाद फिर देखा मैंने जो लाना था वो आ गया, ठीक है। बताइए यहां तक समझ में आया? फिर मैं आगे चलूंगा। आ गया ना समझ में? एक बार जल्दी से बता दो फटाफट से, आगे चलूं?
है ना। बड़ा इजी प्रश्न है। अच्छा, कोई भी प्रश्न आसान कब लगता है? जब आप उसको तीन चार बार प्रैक्टिस कर लेते हो तो फिर चीजें अपने आप आसान होती हैं, और जब आप नहीं करते हो तो कठिन लगता है। इसी प्रश्न को देखो, अभी बहुत छोटा सा प्रश्न है, इसका एलएचएस उठा लो। कितने नंबर का प्रश्न है पता? दो नंबर का। दो नंबर का है भैया, इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या कह रहे हैं, क्या लिखा है, वन प्लस सेक ए और बटे में सेक ए। अच्छा, इसको साइन कॉस में मत बदलो, क्योंकि साइन कॉस में बदलोगे फिर एलसीएम लोगे फिर से वही आएगा। जब आसानी से हो रहा है कि देखो वन अपॉन सेक और सेक अपॉन सेक, क्या लिख सकते हो, वन अपॉन सेक थीटा यानी वन अपॉन सेक ए और plus sec A upon sec A, लिख दिया मैंने इसको। अब देखिए वन अपॉन सेक को क्या लिख सकते हो, कॉस ए, और सेक अपॉन सेक से कट गया, आंसर क्या आ गया, वन। अब भाई इसके अलावा आप मुझे बता दो, अब इसमें तुम कर ही क्या सकते हो, क्या कर सकते हो इसमें? अगर मैं बोलूं कि नहीं ऊपर नीचे वन माइनस कॉस ए से गुणा कर दो तो रट्टा वाला तरीका हो जाएगा, आंसर तो आ जाएगा पर रट्टा हो जाएगा ना फिर, ये आपने रट्टा मार लिया कि भैया यही करेंगे। अब इसको आरएचएस उठाओ, इसका आप इसका आरएचएस उठाओ, क्या लिखा है, साइन स्क्वायर ए और नीचे क्या लिखा है, वन माइनस कॉस ए, ये तो लिखा है। अगर हर का परिमेयकरण करेंगे तो भी हो जाएगा। हर के परिमेयकरण में क्या करेंगे, वन प्लस कॉस ए से ऊपर नीचे गुणा करेंगे। पर अगर हम इसको और आसान बनाना चाहें तो इस साइन स्क्वायर ए को लिख दें हम one minus cos square A, लिख सकते हैं, और नीचे आ गया हमारे पास वन माइनस कॉस ए, है ना। हर के परिमेयकरण से भी हो जाएगा। अच्छा, A square minus B square, यहां स्क्वायर लगा दो तो अभी आ गया A square minus B square, यानी एक बार आप इसको जोड़ोगे ए प्लस बी आएगा, और एक बार मुन्ना आप इसको घटाओगे, और नीचे देखो वन माइनस कॉस ए है। आप देखो नीचे कट गया, ये क्या बचा, जो बचा क्या, वन प्लस कॉस ए। तो आपने ये देखा और ये देखा, दोनों हिस्से कैसे आ गए भैया, बराबर आ गए, है ना। अब मैं एक बात बोलता हूं, इतने सारे प्रश्नों को इतनी बार लगा लो, इतनी बार लगा लो, इतनी बार लगा लो ना कि भैया इतने प्रश्न आपको रट जाएं, जैसे सामने दिखाई पड़े फटाफट हो जाए। त्रिकोणमिति की एक खास बात होती है कि जिसको आ गई उससे उसको कभी भूलती नहीं, और जिसको नहीं आती उसको बड़ी समस्या होती है। मेरे पिताजी कहते हैं कि मुझे आज तक केवल एक ही ऐसा चैप्टर रहा जो कभी जिंदगी में समझ में ना आया, और वो त्रिकोणमिति।
मेरे बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जो बोलते हैं त्रिकोणमिति मुझे समझ में नहीं आई, बाकी मुझे सारी चीजें समझ में आ गई। और त्रिकोणमिति की खास बात होती भी है कि ये सबको समझ में आती भी नहीं है, जिसको आ जाती है कभी जाती भी नहीं है। ठीक है, समझ गए मुन्ना? चलो अब ये वाला प्रश्न देखो, ऐसे लिखा हुआ है, इसको अभी कराएंगे बाद में, पहले इसको कराएंगे। कौन सा वाला? ये वाला, उसको बाद में, क्योंकि मुझे पता है उसमें तुम्हारा सरदर्द हो जाएगा। ठीक, पहले थोड़ा हल्का वाला करते हैं। ये देखो, और आप 2024 का पेपर उठा लो, दो सेट में ये प्रश्न दिया गया, पता? दो सेट में कितने नंबर का? चार नंबर का। और पता है कैसे दिया गया? किसी में तो डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया गया और किसी में इसी में थोड़ा परिवर्तन करके नया प्रश्न बना दिया गया। बताएं कैसे? इस अंडर रूट को अगर हम इधर भेज दें तो आ जाएगा वन प्लस साइन ए और फिर वन माइनस साइन ए और फिर उसके बाद सेक स्क्वायर, सेक ए और प्लस टेन ए स्क्वायर। इस तरीके का प्रश्न अभी हम पीछे करके आए हैं, जिसमें यहां पर कॉस था, यहां पर कॉस था और ये हिस्सा उधर लिखा था। तो एक प्रश्न ऐसे दे दिया, तो अगर आपने इसको लगा लिया तो ये तो अपने आप हो जाएगा। सेम टू सेम प्रोसेस के साथ करेंगे, सेम टू सेम प्रोसेस के साथ करेंगे, बिल्कुल वैसे ही होगा, एक ही प्रोसेस के साथ। ये लगा लिया तो ये अपने आप हो जाएगा। ये प्रश्न बना कहां से? ये अंडर रूट को इस तरफ भेज करके स्क्वायर लगा दिया और एक नया प्रश्न बन गया, है ना। तो ये एक दूसरे सेट में दे दिया गया भाई। तो इसलिए भैया बोर्ड कुछ भी कर सकता है, इसलिए भैया आखिरी तक साथ मत छोड़ना हमारा, हम सब कुछ बताते रहेंगे, हर चीज की जानकारी देते रहेंगे, सही गलत सब बताएंगे, आसान और कठिन सब पढ़ाएंगे। सिर्फ हम आसान पढ़ा करके आपकी जिंदगी को कभी भी बर्बाद नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरी क्लास में कितने बच्चे हैं। मुझे फर्क उस दिन पड़ेगा जिस दिन बोर्ड पेपर का रिजल्ट आएगा। इसलिए इस चैनल पे कभी भी आसान प्रश्न नहीं कराए जाते, वो प्रश्न कराए जाते हैं जो बोर्ड एग्जाम में आते हैं, क्योंकि मुझे ये बात बहुत अच्छे से पता है कि आसान प्रश्न पढ़ा करके मैं पूरे साल बच्चों को अट्रैक्ट कर सकता हूं, लेकिन कठिन प्रश्न पढ़ाने के बाद, ऐसे प्रश्न पढ़ाने के बाद जो बोर्ड एग्जाम में आते हैं, उसके बाद जो बच्चों की स्माइल होगी रिजल्ट के बाद, वो हमें सुकून देगी, वो हमें गर्व महसूस कराएगी कराएगी। और आखिरी में पता चला कि बोर्ड का रिजल्ट आया और उसके बाद बच्चों के मार्क्स ही नहीं आए, उनको कठिन कठिन प्रश्न मिल गए और मैं पूरे साल आसान आसान कराता रहा, तो फिर इससे बच्चों के भविष्य के लिए खतरा बन जाएगा भाई।
ठीक है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे जिससे आप लोगों के लिए दिक्कत हो। मैं वादा करता हूं, बोर्ड पेपर का रिज-, बोर्ड पेपर का जब रिजल्ट आएगा, बोर्ड का पेपर देने जाओगे आप, हाफ ईयरली से कंपेयर करो, आपके हाफ ईयरली में, हाँ एक शर्त लगा रहे हैं, हाफ ईयरली में बहुत सारे हमारे प्रदेश में ऐसे स्कूल हैं जो सरकारी स्कूल हैं, वहां के मास्टर लोगों से मैं हाथ जोड़ के एक रिक्वेस्ट करता हूं कि पेपर अपने आप बनाएं, अपने आप पेपर बनाएं। मार्केट में बिक रहा पेपर बच्चों को ना दिया जाए, उससे बच्चे गलत तरीके से पढ़ते हैं, बच्चों को वो वाले प्रश्न भी दिखाई देते हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है और वो बोर्ड एग्जाम में नहीं आते हैं। तीन साल पहले, चार साल पहले पेपर बन रहा था और वही पेपर अब बच्चों को दे दिया जाता है। तो मैं जितने भी हमारे सरकारी स्कूल के मास्टर हैं उनसे एक छोटी रिक्वेस्ट करूंगा कि भैया पेपर स्वयं बनाएं, बेशक उनसे पांच प्रश्न ले लें पेपर में, लेकिन स्वयं तो बनाएं। मेरे पास कल एक बच्चे ने पेपर भेजा, कह रहे सर ये वाला प्रश्न आपने नहीं कराया, ये थर्ड चैप्टर का प्रश्न है। मैंने कहा भाई ये सिलेबस से बाहर है, वो हमारे ऐप का बच्चा था, उसने हमारी बात मानी और उसने कहा सर मैं आपके ऊपर विश्वास करता हूं कि सर आप जो बताओ बताओगे वो पेपर में आता है और ये चीज क्लियर है। मैं फिर बोल रहा हूं, विश्वास मानो, हमें मतलब बहुत सारे टीचर को एक्सपीरियंस होता है पर वो चीज शेयर नहीं करना चाहते, ये बात मैं हमेशा बोलता हूं, समझिए मेरी बात को। मैंने सरकारी स्कूल के उन टीचर्स को, बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो गलत है, मेरा बोलना गलत होगा मैं जानता हूं, लेकिन ये गलत वो लोग भी तो कर रहे हैं ना कि जो लोग पेपर मार्केट से बना करके दे देते हैं स्कूल में बच्चों को, टीचर के लिए, बच्चों को पेपर के लिए दे देते हैं। मुझे पेपर मिला कल और उसमें वो ऐसा प्रश्न दे दिया कि बच्चा मुझे पूछ रहा है सर ये प्रश्न तो आपने कराया नहीं इस टाइप के, ऐसे वाले प्रश्न भाई सिलेबस में नहीं है तीसरे चैप्टर में, पहले थे कोविड के टाइम पे, उसके बाद ये रिड्यूस हो गए थे, रैखिक समीकरण में बदल करके इसको हल करना होता था, रिड्यूस हो गया था ये, ऐसे नहीं बचे अब हमारे सिलेबस में ये प्रश्न, इसमें स्क्वायर बन जाता है, या फिर ऐसे वाले प्रश्न नहीं बचे कि x माइनस वाई और बटे में पाँच, फिर उसके बाद x प्लस वाई और उसके बाद बटे में कुछ और, फिर उसके बाद यहाँ पे थ्री और फिर उसके बाद एक्स वाई, ये सब सिलेबस में नहीं बचे अब। या फिर एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई है ना बराबर पांच, ऐसे करके नहीं बचे, क्योंकि इसमें एक्स वाई बन जाएगा, जहां भी एक्स वाई एक साथ आएगा सिलेबस में नहीं है, ठीक है। इनको रैखिक समीकरण में बदल कर हल करना होता है। चलें, चलो भाई इस ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या उतारेंगे मेरे बच्चों, हम सबसे पहले एलएचएस उतारेंगे। क्या आया, वन प्लस साइन ए, फिर उसके बाद क्या हुआ, वन माइनस साइन ए। और कल बच्चों आपका मॉडल पेपर कराया जाएगा इंग्लिश का, हर का परिमेयकरण करेंगे।
हर का परिमेयकरण करने पर। आज मुझे बहुत तेज बुखार था और बुखार अभी भी है, इसलिए मैंने आप लोगों का धातु अधातु वाला लेक्चर हटा दिया था, क्योंकि मैं चाहता था, देखो मैथ्स पढ़ाने में कोई समस्या नहीं होती, पर धातु अधातु या साइंस पढ़ाना होता है ना तो एक्सप्लेन करना होता है चीज़ों का, और फिर उसमें बोलना ज़्यादा होता है। मैथ में धीरे धीरे बोल के काम चल सकता है, है ना, पर उसमें ज़्यादा बोलना होता है, इसीलिए मैंने सेशन को चेंज किया, है ना, कि भैया ताकि मैं जितना भी पढ़ाऊँ ना वो सॉलिड पढ़ाऊँ। ऐसा नहीं कि धातु अधातु का हमारे बच्चे महीनों से इंतजार कर रहे थे और हम धातु अधातु पढ़ाने आए और उसके बाद हमारे बच्चों के साथ गलत हो जाए, उनको चीज़ें समझ में ही ना आए, क्योंकि हम एनर्जी के साथ ना पढ़ा पाएँ। तो बच्चों हमने क्या किया, हर का परिमेयकरण, यानी माइनस था तो ऊपर नीचे वन प्लस साइन है, वन प्लस साइन है, गुणा कर दिया। अब देखो ये दोनों एक जैसे बन रहे ब्रैकेट, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं वन प्लस साइन ए का whole square, one plus sine A का होल स्क्वायर, और नीचे देखो एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो ये one square minus sine square A. Clear हो गई यहां तक बात। और अंडर रूट चाचा साथ में चलते रहे। अगर सोचो अंडर रूट नहीं होता इधर तो क्या होता है, फिर भी तो प्रश्न वैसे ही सॉल्व होता, बस अंडर रूट नहीं लगाते, ठीक, अंडर रूट नहीं लगाते। चलो देखो अब बच्चों क्या करेंगे, वैसा ही कि one minus sine square theta को कॉस स्क्वायर थीटा लिखते हैं, तो ये आएगा वन प्लस साइन ए इसका होल स्क्वायर, और नीचे वाले को देखो वो इसको लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर ए। ये तो वही बात हो गई जैसे अभी हमने दोनों को एक में कर दिया था, इन दोनों को एक में, तो अंडर रूट लगा है तो लगा रहने दो, अब इन दोनों को एक में कर दो तो आएगा वन प्लस साइन ए और अपॉन में कॉस ए, इनका दोनों का एक में स्क्वायर कर दो। अब ये स्क्वायर अंडर रूट दोनों हट जाएंगे। क्यों सर हट जाएंगे? क्योंकि हमारे सर ने हमको सिखाया था कि अगर स्क्वायर भी और अंडर रूट भी है तो बोलते थे स्क्वायर अंडर रूट को खा जाता है। वही चीज मैं भी बोलूंगा, स्क्वायर अंडर रूट को खा जाता है, पर सिर्फ खा नहीं जाता, कॉन्सेप्ट क्या होता है वो भी समझाएंगे। समझो ये एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखेंगे, अंडर रूट का मतलब होता है कि किसी के ऊपर घात एक बटा दो लगी है, तो इसका मतलब एक बटा दो घात हो गई है, ठीक। और इसको इससे काट दिया तो एक्स ही तो बचा, तो डायरेक्टली बोल सकते हैं कि भैया स्क्वायर और रूट गायब हो गए, एक्स बच गया। समझ गए, क्लियर? तो वही चीज यहां स्क्वायर रूट को खा गया और फिर क्या बचा, एक बटे कॉस ए और साइन बटे कॉस ए, है ना। कौन सा रूल, वही तीन प्लस चार बटे पांच वाला रूल जो बताए थे अभी। एक बटे कॉस बराबर क्या होता है बेटा, सेक ए, और साइन बटे कॉस बराबर क्या होता है, टेन ए। क्या ये प्रश्न सॉल्व हो गया बताओ?
हो गया ना हो गया। अच्छा सोचो, अगर इसमें यहां स्क्वायर होता तो क्या होता, ये स्क्वायर आखिरी तक इसके साथ लटका हुआ चलता रहता और यहां पर ब्रैकेट होता, स्क्वायर होता, ब्रैकेट होता, स्क्वायर होता, है ना। तो फिर ये ऐसे प्रश्न सॉल्व हो जाता। दोनों प्रश्न एक जैसे ही थे, बस क्या था कि एक बता करके सर ने इसमें एक तीर से दो निशाने मार दिए। Thank you बेटा Tanu Sharma, thank you Sagar, Jasmine, Ankush, Tanu Gautam. Sir मैंने तो पहले ही कर लिया। अरे तुम स्मार्ट हो बेटा तनु, समझ गए। तो ऐसे करके करेंगे। अगला क्या लिखा है, ये लिखा है और ये लाना है, ठीक। तो सबसे पहले एलएचएस उतारेंगे। क्या उतारेंगे फिर समझाते हैं कि आखिर क्यों। साइन थीटा टू साइन की घात थ्री थीटा, नीचे टू कॉस घात three theta and minus cos theta. हमने एलएचएस उतार लिया। अब हम देख रहे हैं कि ऊपर और हमें लाना टेन है। टेन कैसे बनेगा, जब ऊपर साइन और नीचे कॉस होगा तभी तो टेन बनेगा। तो मैंने क्या कहा कि भैया ऊपर से साइन कॉमन मिल रहा है, नीचे से कॉस मिल रहा है, ले लो। तो ऊपर से साइन कॉमन ले लिया मुन्ना, अंदर बचा वन, यहां बचा माइनस टू बचा, और ये साइन तीन घात थी अब दो बची। फिर उसके बाद नीचे देखो, ऊपर या नीचे से कॉस कॉमन ले लो, अंदर बचा हमारे पास टू, फिर कॉस की घात तीन है तो कॉस की घात दो बचेगी और माइनस का वन बचेगा। अब देखो जरा ध्यान से, अगर ये दोनों ब्रैकेट एक जैसे हो करके कट जाएं तो फिर ये क्या हो जाएगा, बड़ी आसानी से प्रश्न सॉल्व हो जाएगा, है ना। बड़ी आसानी से प्रश्न ये सॉल्व हो जाएगा अगर ये दोनों कट जाएं। अब इलेवेंथ क्लास का बच्चा होता तो वो बोलता सर जी ये दोनों फॉर्मूले होते हैं कॉस टू थीटा के, और सर इसलिए दोनों बराबर हैं, काट देता और लिख देता टेन। पर आप नहीं कर सकते इसको। आप क्या करोगे, आप इसको साइन बटे कॉस लिखा रहने दो, लिखा रहने दो। और अब ये जो साइन है और ये जो कॉस है, इसमें किसी एक को बदल लो, या तो साइन को कॉस में और या तो इस कॉस को साइन में। तो ऊपर वाला छोड़ दे, नीचे वाला बदल ले, तुम ऊपर वाला भी बदल सकते हो। तो वन माइनस, ये प्रश्न मैं जब टेंथ में था मेरे सर ने मुझे बहुत प्यार से बताया था, और कसम से बता रहा हूं मेरे मुन्ना, ये प्रश्न इतना इंपॉर्टेंट है और मुझे अपना दिन याद आ रहा है जब मेरे सर ने इसको बताया था।
तो ये आ गया भैया ऐसे। सच बता रहा हूं मैं, इतने आराम से त्रिकोणमिति इसीलिए मेरा फेवरेट सब्जेक्ट चैप्टर है, क्योंकि इसको बड़े शिद्दत से पढ़ा था मैंने। तो मैंने क्या कहा, वन लगाया, फिर माइनस लगाया, फिर टू लगाया, फिर साइन स्क्वायर थीटा, वो तो हो गया। इसमें गेम खेला, टू को टू लिखा और कॉस स्क्वायर थीटा को हमने लिख दिया one minus sine square theta. Bracket खोलो, कट गए, खत्म। क्या हुआ, साइन थीटा और ब्रैकेट में one minus two sine square theta हो गया, इतना ऐसे हो गया। अब इसके साथ नीचे वाला ब्रैकेट खोल दो, तो ये आ गया कॉस थीटा, और देखो टू के साथ ब्रैकेट खोलेंगे तो टू वन जा two minus two sine square theta, और फिर ये माइनस का वन, वो टू नहीं होगा, है ना। अब देखिए ये साइन थीटा बटे कॉस थीटा, ये टू में से वन, तो पहले इसको एक लाइन लिखो साइन थीटा, इसको देखो one minus two sine square theta, वो तो वैसे ही उतारते चले जा रहे हैं, उसमें तो कुछ नहीं कर रहे हैं। ये आ गया कॉस थीटा, इसमें कर रहे हैं तो ये टू में से ये वाला वन माइनस होगा, ये थोड़ी ना टू में से टू माइनस होगा, क्यों? क्योंकि ये तो गुणा हो रहा है इसके साथ, टू में से वन माइनस होगा तो आएगा वन माइनस फिर टू फिर साइन स्क्वायर थीटा। ऊपर नीचे दोनों ब्रैकेट एक जैसे बन गए, तो बचा क्या, साइन बटे कॉस, जो कि होता है क्या, टेन थीटा। यानी इस प्रश्न में केवल एक चीज करनी थी, कॉमन लेना था और दो में से किसी एक चीज को बदलना था, बाकी कैलकुलेशन है। समझ गए यहां तक? एक बार जल्दी जल्दी से बता दीजिएगा। Very good Ram Saran ji, very good. अब आता है हमारे पास ये वाला प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये वही प्रश्न है जो 2019, 2020, 2022, 23, 24 में आया हुआ है। और कितने नंबर का आया बताऊं? सिक्स मार्क्स का। ठीक, छह नंबर का प्रश्न है। बिल्कुल वैसे करेंगे जैसे हम लोगों ने एक प्रश्न अभी किया था, दूसरा वाला, वैसे ही। चलिए देखिए, समझते हैं। सबसे पहले इसका एलएचएस उतारते हैं और वही स्टेप करेंगे जैसे सेम टू सेम। तो ये आ गया कॉस ए माइनस का मुन्ना साइन ए और प्लस का वन, फिर उसके बाद कॉस ए प्लस का साइन ए बेटा, और फिर मेरे प्यारे बच्चों माइनस का वन। अच्छा, मुझे लाना क्या है, मुझे किस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना है? मुझे इस्तेमाल करना है कॉसेक और कॉट स्क्वायर थीटा वाला। तो हम इसको कॉसेक और कॉट में बदलने की कोशिश करेंगे। तो कॉसेक कैसे बदलेगा? इसके पहले वाले प्रश्न में हम लोगों ने कॉस कॉमन लिया था, इसमें मुझे साइन कॉमन लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एक बटे साइन होगा तभी ये कॉसेक बन पाएगा। तो उसमें ऊपर हम जबरदस्ती साइन कॉमन लेते हैं। तो जब हम ऊपर से साइन कॉमन लेंगे तो हमने आपको TRICK भी बताई थी कि अब इसमें तो साइन है नहीं, तो इसके बटे में आएगा साइन, नहीं है तो फिर बटे में आ जाता है। और यहाँ पे माइनस, इसमें से साइन निकल गया तो वन बचा, और यहाँ से बचा प्लस वन अपॉन, फिर बटे में क्या हुआ, साइन ए। समझ गए? लाइन खींचा। अब यही चीज नीचे वाले में करो, साइन ए को कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा, कॉस बटे साइन, कॉस ए बटे साइन ए, फिर ये प्लस साइन निकल गया तो क्या हो गया, वन हो गया, और फिर उसके बाद ये माइनस, ये आ गया वन अपॉन साइन ए। ये साइन से साइन कट जाएगा, कट गया। अब बचा क्या? अब जो बचा हमारे पास वही लिख दो। क्या बचा हमारे पास? हमारे पास कॉस बटे साइन, जिसको हम लोग क्या लिखते हैं, कॉट ए, फिर उसके बाद माइनस का वन, और एक बटे साइन को क्या लिखते हैं, कॉसेक, फिर कॉस बटे साइन को क्या लिखते हैं, कॉट ए, और फिर उसके बाद प्लस का वन, और एक बटे साइन को क्या लिख सकते हैं, कॉसेक। अब वही जैसे पिछले प्रश्न में किया था हम लोगों ने कि भैया मुझे कॉसेक और कॉट को पास पास में लिखना है, और cosec square theta minus cot square theta बराबर वन होगा, तो इसलिए मैं कॉट को, कॉसेक को पहले लिखूंगा और कॉट को बाद में लिखूंगा। क्या करूंगा मैं, मैं यहां पे कॉसेक और फिर कॉट लिखूंगा। तो मैं लिखूंगा यहां पे कॉसेक ए और फिर माइनस नहीं होगा, प्लस कॉट ए और माइनस वन। ये पहले कॉसेक फिर कॉट फिर वन, और नीचे वाले से कोई मतलब नहीं, आखिरी तक ये बेचारा इसी के साथ घूमता रहेगा और आखिरी में बेचारे को काट दिया जाएगा। तो ये कॉट वन और जो बचा उसको लिख दो। इसमें कुछ गलती हुई है, यहाँ पे माइनस होना चाहिए, है ना। तो ये आ गया कॉट ए। हो सकता है मेरे बच्चे बता भी रहे हों, हम्म, देखो लिख भी रहे हैं सर नीचे माइनस हो जाएगा। तो ये बेटा कॉट ए, फिर उसके बाद प्लस का वन, और माइनस का कॉसेक। अब ये साथ साथ में चलता रहेगा। बच्चों इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो ये वाला वन है, इस वन की जगह पे हम लोगों को एक फॉर्मूला इस्तेमाल करना है जो कि होगा cosec square A minus minus cot square A, और यही इस पूरे प्रश्न की जान है, यही इस पूरे प्रश्न की जान है कि यहां पे वन की जगह पे हमें ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। ठीक, अब आगे क्या करेंगे, आगे हमारे पास कॉसेक ए, वो ये प्रश्न और एक और बताया है प्रश्न संख्या दो, दोनों तैयार कर लेना बहुत अच्छी तरीके से। मैं बार बार बोल रहा हूं, दोनों तैयार कर लेना बहुत अच्छी तरीके से। और यही प्रश्न आपको बोर्ड पेपर में छह नंबर में ना मिले तो आप जो कहने करने के लिए बोलोगे मैं वो करने के लिए तैयार हूं। ये बात आप नोट करके रख लो, क्योंकि इतना तो मुझे पता है कि त्रिकोणमिति में अगर छह नंबर का प्रश्न आएगा तो अब यही वाला प्रश्न आएगा जो मैं लिख रहा हूं बोर्ड पे। ठीक, अब क्या करते हैं, A square minus B square, तो क्या करेंगे, A square minus B square खोलेंगे। तो A square minus B square खोलेंगे, इसको ऐसे देखो उतार दिया मैंने ऐसे ही सेम टू सेम, और क्या करेंगे यहां पर A square minus B square खोल दें बस, बाकी सब तो सेम। तो आ गया cosec A plus cot A एक ब्रैकेट में, और अगले ब्रैकेट में cosec A minus cot A. बस अब कॉमन ले लो, देखो ध्यान से, ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट एक जैसे हैं, कॉमन ले लो, एक जैसे हैं, कॉमन ले लो। नीचे तो वही लिखा रहेगा ना ये वाला, बाकी इसमें तो कोई चेंज होना नहीं, तो नीचे यही लिखा रहने दो ये ऐसे। ठीक, नीचे वही हो गया। अब इसको देखो, cosec A plus cot A, दोनों से निकाल लिया, इससे भी और उससे भी, तो यहां से निकल गया तो यहां बचा वन, फिर ये वाला माइनस, फिर ये निकल गया तो ये बचा, पर ब्रैकेट में लिखो। ठीक, अब देखिए ध्यान से, जो लाना था वो आ चुका है, ये दोनों कट जाएं तो अब कुछ मत करो, बस माइनस के साथ ये ब्रैकेट खोल दो और काट दो। तो क्या लिखेंगे हम लोग, कॉसेक ए प्लस का कॉट ए, है ना, और माइनस के साथ ब्रैकेट हम लोगों को क्या करना है, खोलना है।
तो अभी कैसे खुलेगा देखो, one minus cosec A plus cot A हो जाएगा। क्या हो जाएगा? One minus cosec A plus cot A. और नीचे क्या लिखा था? नीचे क्या लिखा था? नीचे लिखा था cot A plus one minus cosec A, नीचे ये लिखा था, ठीक। तो मैंने क्या लिखा नीचे? नीचे लिखा है कि cot A plus one minus cosec A. अब देखिए ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, जो ये ब्रैकेट है वन प्लस का कॉसेक ए माइनस का कॉट ए प्लस का, तो ये ब्रैकेट इस ब्रैकेट के साथ सेम टू सेम बन रहा है। उड़ा दिया मैंने दोनों को, बचा क्या? बचा हमारे पास कॉसेक ए प्लस का कॉट ए। बस हो गया प्रश्न। और मैं आपको सच बताऊंगा, ये प्रश्न भैया छह नंबर का है। मुझे नहीं पता कितने बच्चे देख रहे हैं अभी इस वीडियो को, अब देखते हैं। चलो भाई, क्लियर है यहां तक? समझ गए बच्चों? हो गया ना सबका? सर ये चैप्टर बड़ा हार्ड चैप्टर है, नीलू सिंह कह रही हैं sir this chapter is very hard but आपने पढ़ाया तो very very easy, thank you sir. हमारे स्कूल की टीचर एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं। नहीं ऐसा नहीं है, कर लेते होंगे, पर हो सकता है थोड़े तरीके नहीं सही होंगे बस। चलिए यहां तक तो समझ में आ गया। तो बच्चों मैंने आप लोगों को जितने भी ये प्रश्न पढ़ाए हैं आज, यहां से लेकर के यहां तक, और इसका पीडीएफ अभी हमारे टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, वहां से जाकर के इसकी पूरी पीडीएफ आप लोग ले सकते हो, ठीक है। वहां से जाकर के इसकी पूरी पीडीएफ आप ले सकते हो। दस प्रश्नों की ये पूरी श्रृंखला है जो हमने दस प्रश्न आज कराए हैं, आप लोगों को जाना नहीं है। ये वाला जो प्रश्न है, ये प्रश्न मैं आप सभी को होमवर्क देता हूं। पहले एक बार मैंने इसको कराया है, है ना। तो इस प्रश्न को आपको क्या करना है भाई, ट्राई करना है, अर्थात प्रयास करना है। और अगर आपका हो जाए तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना कि सर टेन नंबर क्वेश्चन हमने कर लिया है, और जो भी आप और लिखना चाहें वो आप मुझे बताना, ठीक है। तो एक कमेंट करके बताना, अगर आपका प्रश्न हो चुका होगा तो हमारी तरफ से आपकी कमेंट पर एक हार्ट मिल जाएगा। और अब जाने से पहले एक बात और भी बतानी है आप सभी को कि एक बहुत बेहतरीन सा ऑफर भी है जो हमारे ऐप पर चल रहा है। और हाँ जी, अगर आपको पसंद हो तो ही आप इस बैच को ज्वाइन करिएगा। मैं जानकारी के लिए आपको बता दूं कि आप चाहे शक्ति बैच ले सकते हो या शक्ति 2.0 ले सकते हो, दोनों में से कोई भी ले सकते हो। दोनों का प्राइस सेम करा दिया गया है, दोनों में सिलेबस समय से पूरा हो जाएगा। बस हाँ इतना है कि शक्ति में सिलेबस थोड़ा आगे है और शक्ति 2.0 में थोड़ा पीछे है, परंतु समय पर दोनों 31 अक्टूबर को पूरे हो जाएंगे। Social science, Hindi, English, maths and आखिरी में आपकी maths, math, science, social science, Hindi और इंग्लिश, पांच सब्जेक्ट, पांचों के पांचों आपको पूरे कंप्लीट मिलेंगे with the live classes. Live class होती है, एक शाम को पांच बजे होती है, एक शाम को छह बजे होती है और एक साढ़े सात बजे होती है। साढ़े सात वाली रिकॉर्डेड होती है, बाकी सारी लाइव होती हैं। ठीक है। दूसरी चीज कि अगर आपका कोई भाई है इलेवेंथ में है, आप उसको बताइए कि न्यू बैच है हमारे पास, आप न्यू बैच को ज्वाइन कर सकते हो। और दूसरी चीज़ है कि हो सकता है ये वीडियो आप कई एक साल के बाद देख रहे हो, कुछ महीनों के बाद आप देख रहे हो, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। हमारे ऐप पे शक्ति बैच ही सबसे पहले लॉन्च होता है हर साल, इसके नाम में कोई परिवर्तन नहीं होगा कभी भी। और शक्ति 2.0 फिर उसके बाद में आता है, फिर उसके बाद शक्ति 3.0 वगैरह आता है। पर इस साल हमने कोई लॉन्च लॉन्चिंग नहीं करी है, क्योंकि भाई ये आपके साथ गलत होगा कि मैं नए पे नए पे बैचेस लॉन्च करता चला जाऊं। ठीक है। दूसरी चीज़, हमारा एक बैच आएगा नवंबर में, तो अगर कोई भी बच्चा इन दोनों बैचेस को लेता है तो जो नवंबर में बैच आएगा अंतिम बैच, उसकी सारी क्लासेस इनके अंदर आपको मिलेंगी। यानी आपको फिर वो बैच लेने की जरूरत नहीं होगी, ना तो मैं बोलूंगा आपसे कि आप वो बैच लो, तो आप इन दोनों में से एक चीज़ ले लोगे। उस बैच के अंदर क्या होता है वो लास्ट में ही पता चलेगा आपको। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। अच्छा, मन में आए कि भाई कैसे लें, तो सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लेना, रजिस्टर कर लेना, बैच को सेलेक्ट करना, बाय नाउ पे क्लिक करना, एक क्यूआर कोड खुल करके आएगा जब स्कैन क्यूआर पे क्लिक करोगे। कोई कूपन कोड नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं डालना आपको, सीधे स्कैन क्यूआर पे आपके सामने क्यूआर कोड खुल के आएगा, स्कैन करिएगा दूसरे फोन से, ऑटोमेटिक आपका कोर्स ओपन हो जाएगा। ठीक है मुन्ना, तो बाकी ये प्रोसेस है जो यहाँ पे हमने चित्र में दिखा रखी है। खुशी, जो प्रश्न मैंने आपको एक्सप्लेन किया है अभी लास्ट वाला, इसको समझने के लिए पहले दूसरा वाला प्रश्न आप अच्छे से समझ के आए।
ठीक है, चलो अभी हम लोग इसको ओवर करेंगे क्लास को, और जाने से पहले एक बात बोलूंगा कि भैया अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे प्यारे बच्चों फटाफट से आप लोग जो है ना इसको लाइक कर दीजिएगा क्लास को, और एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आखिर ये वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है मुन्ना, एंड करें अभी? चले भाई एंड किए करें इसको। अच्छा okay, Praveena Raj Srivastava, very good, Nandini Saini, Amit Prajapati, Sanjay Gupta. English medium वाले चैनल, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे कहाँ पढ़ें, क्या बताऊं मैं, इसी चैनल पे पढ़ सकते हो, है ना। चलिए आज के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर।